है। और पता है दुख तब होता है, अभी थोड़े दिन पहले, और ये चीज काफी लोग बोल भी चुके हैं कि जब हम बोलते हैं ना कि भाई मास्क क्यों नहीं पहना, घुटन होती है, मास्क क्यों नहीं पहना, अरे यार 2020 से पहन रहा हूं, अब तो पहना ही नहीं जाता, सफोकेशन होती है। अरे सफोकेशन होती है, आपको परवाह नहीं है इन लोगों की? आप जानते हैं ये, ये डॉक्टर्स की फोटोज हैं, तीन तीन चार चार महीने से तो अपने घर वालों से ही नहीं मिले हैं, और पिछले जब से पैंडेमिक हुई है आप लोगों की सेवा में लगे हुए हैं, मास्क लगा लगा के। हालत देखिए इनकी, मास्क लगाने के बाद इनकी, ये डॉक्टर्स हैं, जरा आप देखिए छिल जाते हैं चेहरे, क्या इनको सफोकेशन नहीं होती? आप बताइए जरा, क्या इनको सफोकेशन नहीं होती? क्या ये इंसान नहीं है? क्या, क्या इनको पता नहीं है? लेकिन फिर भी ये मास्क लगा लगा के आप लोगों की सेवा कर रहे हैं पिछले एक डेढ़ साल से, जब से कोरोना शुरू हुआ है। क्या इनका दर्द हमें नहीं समझना चाहिए? और इनके दर्द को, और आपको पता है बहुत सारी videos वायरल हुई हैं इन दिनों में। एक डॉक्टर की video थी जो खुद कोविड पॉजिटिव थी, उसने स्पेशली video बना के ये हाथ जोड़ के विनती की कि आप लोग प्लीज मास्क पहनिए, घर पे रहिए, जब तक जरूरी ना हो बाहर ना निकलिए। लेकिन लोगों को होश ही नहीं है। इतना मतलब ही मत बन जाइए कि दुनिया ही ना रहे, और जब दुनिया ही नहीं रहेगी तो आपका मतलब भी किस काम का है। बहुत जरूरी है, समझ जाइए, खतरे की घंटी बज चुकी है और मई तक भी केसेस बहुत ज्यादा बढ़ेंगे अगर हमने नहीं संभाला तो। मजाक नहीं है। और इसीलिए मैं आप लोगों से कहूंगा, for the sake of these doctors, कईयों की फैमिली में डॉक्टर्स होंगे, उनके मोम डैड कई कई दिनों से घर पे ही नहीं आए होंगे, उनके दुख, दुख दर्द को समझिए साहब, समझिए इनके दुख दर्द को। एक, एक डॉक्टर का मैंने video देखा था and she was literally crying. Mumbai का वो video था, अगर आपने देखा हो तो वो डॉक्टर साहिबा रोने लग गई थी कैमरे के ऊपर। उन्होंने कहा कि ऐसे दिन, ऐसी सिचुएशन हमने कई सालों में कभी नहीं देखी जो आज है। मुंबई की हालत, दिल्ली की हालत है, मेट्रोपॉलिटन दो सिटीज की हालत तो बहुत खराब है। नहीं यकीन तो आपको रहता है आपका मुंबई में या दिल्ली में, फोन करके पूछ लो। इतनी खराब है कि लोगों को ना वेंटिलेटर मिल रहा है, ना ऑक्सीजन का सिलेंडर मिल रहा है। उसका कारण क्या है? बहुत ज्यादा केसेस हैं। आपको लगता है मदद आ रही है, अरे केसेस, आपको पता है जनसंख्या कितनी है भारत की? 131 करोड़, अभी तो 138 करोड़ हो गई है। 138 करोड़ की जनसंख्या है। अगर ये इस हिसाब से फैलता रहा और सभी इंफेक्टेड हो गए तो हमारे पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं, किसी देश के पास नहीं है। कहां से आएगी मदद? और मदद आएगी तो पूर्ति कैसे होगी? ये मजाक लगता है हर किसी को ना, हिंदुस्तान ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान चलाना एक बहुत आसान काम है, नहीं है, बहुत बड़ा देश है। आपको लगता है सरकार चुन ली, बहुत पैसा है, वो हर कुछ कर देगी।
इतना आसान नहीं है। इतना आसान होता तो बहुत सारी सरकारें आई और गई। इतना आसान होता तो हम लोग कहां के कहां पहुंच जाते, क्योंकि हमारे साथ बहुत सारी हमारी ये it's not about the government, हमने जो चीज जिस तरह से चीजें बनाई है ना, वही हमारे लिए कभी-कभी समस्या पैदा कर देती है। यहां पर चीजें इतनी आसानी से इंप्लीमेंट नहीं होती है जितनी चाइना में होती हैं। हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं जहां पर अगर कुछ भी करना हो तो हमें पूछना पड़ता है। और चाइना में क्या होता है, चाइना में लोकतांत्रिक सरकार नहीं है। अरे आपको पता होना चाहिए, जाके हिस्ट्री पढ़िए। और अगर वहां की सरकार को उसके देश के लिए कुछ भी करना है तो वो फिर लोगों की नहीं सुनती है। ये होगा तो होगा, चाइना में ऐसा है, हिंदुस्तान में नहीं है। हिंदुस्तान में अगर कुछ भी करना है तो 100 बार 100 लोगों से कमेटी बिठा के पूछना पड़ता है। और ये लॉकडाउन की जब बात होती है तो भी 100 लोगों से मीटिंग करके पूछना पड़ता है। उसके बाद लगाने के बाद भी लोग सहायता नहीं करते और फिर बोलते हैं हमें फ्रीडम चाहिए, हमें फ्रीडम चाहिए। अरे क्या हो रहा है ये फ्रीडम के नाम पे? आप क्या ये चाहते हैं कि हम लोग गर्त में चले जाएं और कोरोना हमें निगल ले? और अगर नहीं चाहते तो प्लीज बच के रहिए इससे और सरकार की मदद करिए, क्योंकि सरकार आपके बिना नहीं चल सकती है, आपकी मदद के बिना भी नहीं चल सकती है। इस चीज को समझ लीजिए। इसलिए ये मत सोचिए कि नहीं ये तो बीजेपी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो कांग्रेस का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो आम आदमी पार्टी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो टीएमसी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे। आज ये सरकारें नहीं है, आज हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान की फैमिली है। भूल जाइए सरकारें हैं या ये पार्टी का बंदा है, नहीं साहब आज हमें मदद की जरूरत है, आप लोगों को बाहर आना पड़ेगा। बाहर इस तरह से नहीं आना पड़ेगा, आप बाहर मत निकलिए। बाहर आने का मतलब अपने इस ईगो से बाहर आना पड़ेगा और हमें लोगों की आगे बढ़ चढ़कर मदद करनी पड़ेगी, तभी हम लोग ये जंग जीत पाएंगे, नहीं तो हार जाएंगे। और अगर हार गए तो हम, हमारी आने वाली जनरेशन कभी भी इस चीज को माफ नहीं कर पाएगी। पता नहीं जनरेशन आएगी भी कि नहीं, क्योंकि बहुत कुछ खो देंगे हम। समझिए, सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है। ऐसे ही नहीं कहा जा रहा और ऐसे ही नहीं बोला जा रहा। इससे ज़्यादा मेरे पास शब्द नहीं है समझाने के लिए, लेकिन एज एन influencer मैं जितना कह सकता हूं आपसे, मैं वो बात बोल रहा हूं और आप लोगों को समझने की ज़रूरत है। मेरा हाथ जोड़ के विनती है कि आप लोग आगे आएं और लोगों की मदद करें, बजाय हंसने के। इस, इस चीज़ को अगर आप लोगों ने सीरियसली नहीं लिया तो कुछ नहीं हो पाएगा।